नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NWINews WorldIndia में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं 5 मिनट में 25 खबरों पर। कांग्रेस में अध्यक्ष पद का चुनाव इसी साल मई में कराया जाएगा। शुक्रवार को कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में इसका ऐलान किया गया। कड़ाके की ठंड झेल रहे दिल्ली वासियों को आज सुबह राहत भरी रही है। दिल्ली में सुबह का वक्त न्यूनतम तापमान 6.8 डिग्री दर्ज किया गया, साथ ही विजिबिलिटी 500 मीटर दर्ज की गई। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, तृणमूल कांग्रेस में इस्तीफा देने की रफ्तार लगातार बढ़ती जा रही है। शुक्रवार को Mamta सरकार में वन मंत्री rajeev banerjee ने अपने पद से इस्तीफा दिया। देश में Corona virus का प्रकोप लगातार कम हो रहा है। पिछले 24 घंटे में 14,545 नए मामले सामने आए हैं, एक सौ तिरसठ मरीजों की मौत। Supreme Court ने फर्जी जन्म प्रमाण पत्र बनवाने के मामले में सपा सांसद Azam khan, उनकी पत्नी तंजीम फातिमा और बेटे अब्दुल्ला Azam khan को इलाहाबाद हाई कोर्ट से मिली जमानत को रद्द करने से इनकार किया। Bihar में सांसद, विधायक या अफसर के खिलाफ सोशल मीडिया पर अनाप शनाप टिप्पणी करने वालों के खिलाफ अब कार्रवाई की जाएगी। ये बात पुलिस की आर्थिक अपराध इकाई के एडीजी की तरफ से जारी पत्र में की गई। दिल्ली के ITO में एक बिल्डिंग में आग लग गई। घटना से इलाके में हड़कंप मच गया। फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पा लिया गया। आग लगने के कारण बिल्डिंग की छत पर एक सुरक्षा गार्ड फंस गया था, जिसे फायर ब्रिगेड ने कड़ी मशक्कत के बाद सुरक्षित बाहर निकाला। और वहीं नोएडा में सुबह उस वक्त हड़कंप मच गया जब पुलिस को सूचना मिली कि सेक्टर 63 में बम जैसी कोई चीज देखी गई है। पुलिस का कहना है कि यह बम जैसी दिखने वाली चीज किसी शरारती तत्व द्वारा रखी गई है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। दिल्ली की ज्वेलरी स्टोर में डाका डालकर साढ़े तीन करोड़ के कीमती गहने लूटने के आरोपी दो बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उनके पास से लाखों रुपए के गहने जब्त किए। कर्नाटक के शिमोगा जिले में देर रात एक ट्रक में तेज धमाका हो गया। विस्फोट इतना भीषण था कि कई घरों के शीशे टूट गए, वहीं कई लोगों की जान भी चली गई है। पुलिस विभाग के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं, जांच शुरू की। और वहीं रोहतक में बावन साल पहले हुई दादा की हत्या का बदला लेने के लिए 28 साल के पोते ने छिहत्तर वर्षीय पड़ोसी की पेट में तलवार घोंपकर हत्या कर दी। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार किया। गन्नौर में एक शख्स का शव खेत में मिलने से हड़कंप मच गया। ग्रामीणों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। फिलहाल पुलिस मामले में परिजनों से पूछताछ कर रही है। बलिया में अज्ञात बदमाशों ने एक शख्स को गोली मार दी और फरार हो गए। आसपास के लोगों ने घायल अवस्था में जिला अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया, जिसके बाद परिजनों में कोहराम मच गया। पुलिस बदमाशों की तलाश में जुटी। जोधपुर में जमीनी विवाद के चलते दो पक्षों में गोलीबारी हुई। घटना में हिस्ट्री शीटर कुलदीप सिंह को गोली लग गई, उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया, दोनों पक्षों को गिरफ्तार किया। उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में बदमाशों ने किशोरी और उसके भांजे की हत्या कर दी। मामले में पुलिस ने एक आरोपी को हिरासत में ले लिया है। उधर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घटना पर संज्ञान लिया और पीड़ित परिवार को 5 लाख रुपए की आर्थिक मदद मुहैया कराने के निर्देश दिए।
गोरखपुर में सराफा व्यवसायी से 19 लाख नगद 12 लाख के सोने की लूट में पुलिस ने कार्रवाई की है। एसपी हेमराज मीणा ने बड़ी कार्रवाई की। एसपी ने मामले में पुरानी बस्ती थानाध्यक्ष समेत 12 पुलिसकर्मियों को निलंबित किया। हरदोई में एक शख्स ने 6 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म किया और हत्या कर दी, जिसके बाद वो फरार हो गया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है। शख्स की तलाश शुरू की। घटना के बाद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। दिल्ली में बदमाश ने टॉय गन की साथ एक कैब चालक से उसके मोबाइल फोन और नकदी लूट ली है, जिसके बाद फरार हो गया। पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की है और बदमाश को गिरफ्तार किया। बदमाश के पास से पुलिस ने मोबाइल और नकदी जब्त की। भरतपुर में एक खेत में एक लड़की की लाश मिलने से सनसनी फैल गई। शिनाख्त होने पर पता चला कि मृतका एक छात्रा थी। छात्रा के परिवार ने उसके टीचर और दो अन्य लोगों पर रेप करने के बाद हत्या का आरोप लगाया है। पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। फिलहाल अभी आरोपी गिरफ्त में नहीं आए हैं। आरा में पुलिस लाइन में एक महिला कांस्टेबल ने खुदकुशी कर ली। इस घटना की सूचना परिवार वालों को दे दी गई है और शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया गया। एसपी हरकिशोर ने बताया कि मृतक डायरी लिखती थी, वो डायरी पुलिस ने अपने कब्जे में ले ली है। जांच की जा रही है। दिल्ली में बैंक धोखाधड़ी के केस में 55 लाख रुपए की घूस लेने के आरोप में सीबीआई ने अपने ही डीएसपी और इंस्पेक्टर सहित एक वकील को गिरफ्तार किया है। सीबीआई ने इस मामले में चार अफसरों के खिलाफ केस दर्ज किया। गोंडा जिले में अगवा मेडिकल छात्र के मामले में नोएडा एसटीएफ को बड़ी कामयाबी मिली है। यूपी एसटीएफ की नोएडा टीम ने मामले की जांच शुरू की और किडनैपर्स के चंगुल से गौरव को सकुशल छुड़वा लिया और साथ ही एसटीएफ की टीम ने दिल्ली के डॉक्टर समेत तीन अपहरणकर्ताओं को गिरफ्तार किया। एक्टर वरुण धवन और नताशा दलाल की शादी की तैयारी जोरों पर चल रही है। बॉलीवुड के तीन खान में से सलमान और शाहरुख को वरुण की शादी में देखा जा सकता है। साथ ही बहुत ही खास मेहमानों को बुलाया जाएगा। दिवंगत बॉलीवुड अभिनेता ऋषि कपूर और नीतू कपूर की आज वेडिंग एनिवर्सरी है। आज इस खास मौके पर उनकी पत्नी नीतू कपूर ने इंस्टाग्राम पर कुछ शेयर किया, जिसे देखकर उनके फैंस की आंखों में आंसू झलक आए। उन्होंने लिखा कि आज 41 साल हो गए होते हैं। चीन में Corona virus के बीच एक नई बीमारी फैल रही है। इस बीमारी से हजार सुअर संक्रमित मिले हैं। इस बीमारी को स्वाइन फीवर बताया जा रहा है। ये अफ्रीकन स्वाइन का नया रूप है। फिलहाल पाँच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NWINews WorldIndia के साथ। नमस्कार।